देखिए, जब भी हम कोई ट्रेड लेते हैं उसके पीछे हमारी एक रिसर्च खड़ी होती है, उस रिसर्च के बेसिस पे हम वो ट्रेड लेते हैं। तो चाहे आप हो, चाहे मैं हूं या कोई भी हो, वो पहले या तो चार्ट्स को देखता है, अपना टेक्निकल एनालिसिस करता है या ऑप्शन चेन को देखता है, वो पूरा डेटा देख के और फिर वो कोई ट्रेड लेता है। तो जब वो ये सारा डेटा देखता है तो उसके अंदर एक बिलीफ बैठ जाता है कि हाँ, मैंने रिसर्च की है और उसके बाद मैंने ये ट्रेड लिया है। वहीं पे अगर सेम ट्रेडर बिना कोई रिसर्च किए और एक रैंडम ट्रेड ले लेता है मार्केट में, तो उसको खुद को लगने लगता है कि यार मैंने कोई रिसर्च नहीं की है, ये एक रैंडम ट्रेड है, शायद ये नहीं चलेगा। तो वो उस ट्रेड को वैलिडेट करना चाहता है और इस वजह से वो एक रिसर्च करता है। तो यही चीज होती है एफ I Is और डी I Is का डेटा देखते हैं, उसमें हम एफ I Is के डेटा को देख लेते हैं या यूट्यूब पे आपको दुनिया भर के वीडियोस मिल जाएंगे, वहां पे उस इंटरप्रिटेशन को देख के और हम एक फॉल्स बिलीफ सेट कर लेते हैं कि मैंने रिसर्च कर ली है और इसके बेसिस पे मैंने ट्रेड लिया है। आप अपने ट्रेड को वैलिडेट करना शुरू कर देते हैं।